Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं जो कि वैकेंसीज निकाली गई है मारुति सुजुकी से। देखिए मारुति सुजुकी की जो वैकेंसीज है फिर से अपडेट कर दी गई है, तो इनमें से जो भी कैंडिडेट्स है मारुति सुजुकी में जॉब्स करना चाहता है वो इस, इस जो फॉर्म है ज़रूर फिल कीजिएगा। ऑल इंडिया के कैंडिडेट किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप एलिजिबल हो, आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। देखिए हमेशा मैं आईटीआई वालों के लिए यहाँ पर जॉब्स की अपडेट देता हूँ। आईटीआई वालों के लिए जॉब्स अपडेट निकल चुकी है, इसकी प्रोसेस फुल प्रोसेस में बताऊँगा। तो काफ़ी सारे मेरे जितने भी डिप्लोमा होल्डर हैं या फिर बीटेक होल्डर हैं वो कमेंट करते हैं सर हमारी भी अपडेट दीजिए। तो आज मैं बीटेक और एमटेक को लेकर आया हूँ जॉब्स के बारे में। तो जितने भी कैंडिडेट अगर आप बीटेक पास आउट हैं आप ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा, आपके लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ है। डिप्लोमा वालों के लिए देखिए अभी नहीं निकली है, तो जब भी निकलेगी मैं ज़रूर इन्फॉर्म करूँगा। चलिए अब स्टार्ट करता हूँ। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें SUCCESS DILIP को, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। तो सबसे पहले मैं आईटीआई वालों के लिए दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं बीटेक पे चलूँगा। आईटीआई वालों के लिए जो वैकेंसीज है आप सबके लिए वही टेम्प्रोरी वर्कमैन के लिए यहाँ पे अपडेट की गई है। इसमें लोकेशन आपका सेम लोकेशन होगा गुड़गांव मानेसर में। मैं स्टार्टिंग से बता देता हूँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट होते हैं जो न्यू बिल्कुल होते हैं, तो ये कमेंट मत करना, इतना पता है। सेवन मंथ की ही ड्यूरेशन होगी। अदर देन ये दोबारा हायरिंग आपको करती है कि दोबारा अगर बुलाती है तो आपको हाईएस्ट सैलरी दी जाती है, ध्यान रखना। और अभी अप्रॉक्सीमेटली सैलरी पच्चीस हज़ार प्लस आपकी सैलरी होने वाली है आईटीआई वालों के लिए। As per industry standard salary मिलती है, क्योंकि ये हर मंथ बढ़ती है, कभी घट बढ़ती ही जाती है, घटती तो नहीं है। और इसमें आपको अदर बेनिफिट जैसे कि आपको प्रिकॉशंस मिलते हैं, यूनिफॉर्म, शूज़ वगैरह, जितने भी गुड्स एंड कंपनी पॉलिसी जो जो भी है जो कि आपको मिलेगी। देन सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है कि ऑनलाइन असेसमेंट एक टेस्ट होता है, टेक्निकल एप्टीट्यूड एंड बिहेवियर, ये सब कुछ देखा जाता है। Personal interview for HR and technical के द्वारा, उसके बाद document verification, joining on board होती है, देन आपकी मेडिकल चेकअप होता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कौन कौन से लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं, तो जितने भी ऑलमोस्ट ट्रेड हैं आप अप्लाई करना। कुछ एक्स्ट्रा जो ट्रेड है यहाँ पर नहीं मेंशन किया गया, जिसमें से इलेक्ट्रिशियन वो अप्लाई बिल्कुल कर सकते हो, सिलेक्शन होती है। मैंने काफ़ी सारे स्टूडेंट का मेल भी किया, आ, मेल भी आया कि सर मेरा सिलेक्शन हुआ इलेक्ट्रिशियन है, तो ज़रूर अप्लाई करना। हाँ, अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो और इलेक्ट्रिशियन से हो तो मैं प्रेफर नहीं करता हूँ फीमेल वालों के लिए, अदरवाइज़ कोई कोपा वगैरह से तो यहाँ पे जा सकता है, मेंशन है तो ठीक है, नहीं तो फिर भी जा सकते हो। एज की डिस्कस करूँ, 18 साल से लेकर 26 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं मिलती है। और याद रखना गाइस, टेंथ में फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट ज़रूरी होता है। इसमें कभी काफ़ी सारे स्टूडेंट को अभी रिजेक्ट कर दिया गया था, सर हमको मेल नहीं आया, तो ये ज़रूरी देख लेना टेंथ में फिफ्टी परसेंट मार्क्स है आपका कि नहीं है। कभी सिक्सटी परसेंट की डिमांडेड होती है, सिक्सटी परसेंट होती है तो कभी फिफ्टी फाइव, ये इसी पे डिपेंड। मैं ज़्यादा इस मार्क्स पे बताता नहीं हूँ क्योंकि अलग अलग क्राइटेरिया लॉन्च करती है। I T I, N C B T, S C B T कहीं से भी किए हो आप बिल्कुल इस फॉर्म फिल करने के लिए एलिजिबल हो। अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई नाउ बटन पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद जस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगी सनब्राइट, ये सनब्राइट कंपनी है, यही स्पॉन्सर्ड इस बार की है मारुति सुजुकी ये अप्रेंटिस मतलब जॉब्स को टोटली। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल इंडिया और फाइल लिमिट एक एम बी रखी गई है, जो कि आपको डॉक्यूमेंट्स बना के सेंड करनी है। First name, last name, mother's name, father name, male अपना जो भी है आप देख सकते हैं यहाँ पे मेल फीमेल, हाँ मेल फीमेल दोनों का चांस दिया, सभी अप्लाई करना। डेट ऑफ बर्थ, अपना email ID, mobile number, alternate contact, उसके बाद एड्रेस, यानी कि बेसिक डिटेल्स फिल बिल्कुल करना है। उसके बाद एक्स्ट्रा डिटेल्स फिल करने के लिए यहाँ पर नहीं बोला गया है। पिन कोड, एजुकेशनल, टेंथ की मार्कशीट, टेंथ का मार्क्स, उसके बाद यहाँ पे आईटीआई की ऑल डिटेल्स फिल करनी है। देन यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपके पास कुछ है जिसका अगर देना चाहते हो, डिप्लोमा किए हो, डिग्री किए हो, तो वो चीज़ यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। क्या पता उसके बाद आपको वहाँ जाने के बाद कुछ प्रेफरेंस मिल जाए। देन आपको सेलेक्ट फाइल ये सब करनी होगी, जिसमें से एक अटैच करना होगा एक एम बी के साइज़ में। ऊपर में यहाँ पे फाइव एम बी के साइज़ दिया गया है। टेंथ की मार्कशीट, आईटीआई की मार्कशीट और आईटीआई का सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, ये सब आपको जेपीजी, पीएनजी या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे अंडरटेकिंग करना, नीचे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना। और ये टेस्ट लोकेशन ऑल इंडिया रखा गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे अपलोड कर देना। कुछ डाउट हो कमेंट करना, ये इसकी बस इतना सा ही वर्क होता है, उसके बाद कुछ नहीं होता। उसके बाद आपको डायरेक्टली मेल आएगा, कॉल आएगा। होपफुली आईटीआई वालों के लिए पता चल गया होगा। कुछ डाउट हो आईटीआई वालों तो कमेंट कर लेना, मैं पूरी हेल्प करूंगा आपको। ज़्यादा इशू हो रहा है, हमारे इंस्टाग्राम आईडी है SUCCESS DILIP 24, वहाँ पर भी आप हमें कमेंट कर सकते हो। चलिए अब मैं डिस्कस करता हूँ डिप्लोमा, बीटेक और एमटेक वालों के लिए। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, आप आराम से आप खुद भी चेक कर सकते हो। ऑल इंडिया इंजीनियर हायरिंग, यहाँ पे जो लिखा है इंजीनियरिंग हायरिंग में, इस सेक्शन पे क्लिक कीजिएगा तो दो ऑप्शन मिलेंगे, एक बीटेक के लिए, एक एमटेक के लिए। बीटेक जो आपका होने वाला है आप यहाँ पर देख सकते हैं मारुति सुजुकी लिमिटेड। देन आपको इंडस्ट्री एक्सपीरियंस 12 अप टू 12 मंथ जो कि थर्टीन इकतीस मार्च 2022 तक कंप्लीट होनी चाहिए, ये ज़रूरी है, देख लेना। उसके बाद 2020 बैच भी दिया, ये रखा गया कि इंजीनियर पास आउट होनी चाहिए ऑल ब्राइट जैसे कि 2020 तक, तो ये सब आप चेक कर लेना, उसके बाद ही आप एलिजिबल हो। जो डेजिग्नेशन आपकी होगी असिस्टेंट मैनेजर एएम की होगी। हाँ एक बात, ये 12 अप टू मतलब 12 से लेकर 22 मंथ के बीच में एक्सपीरियंस चाहिए चाहिए जो कि 31 मार्च 2022 तक कंप्लीट हो। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं फंक्शन जो होगी इसमें डायरेक्टली जैसे आपकी जॉब्स होगी और जॉब्स परमानेंट नहीं, एक साल दो साल इस तरह से एक्सटेंड करती जाएगी। तो ये आपको जॉब्स पे रखी जा रही है, सेवन मंथ के बाद ये नहीं कि भगा देगी जैसा आईटीआई वालों के लिए। इंजीनियरिंग आर एन डी वर्टिकल है, प्रोडक्शन क्वालिटी, ये सब आपके फंक्शंस होने वाले हैं। देन अगर मैं बात करूं लोकेशन तो रोहतक, गुड़गांव, मानेसर, ये पैन इंडिया बेस पे होगा। और आपकी सैलरी जो होगी 8 लाख पर एनम से लेकर 10 लाख पर एनम तक आपकी सीटीसी होने वाली है, तो अच्छी खासी सैलरी होगी। सिलेक्शन प्रोसेस ऑनलाइन टेस्ट होगा, टेक्निकल एप्टीट्यूड एंड आपकी देख सकते हैं साइकोट्रिक, ये सब टेस्ट ली जाएगी। देन आपकी personal interview technical plus HR द्वारा, उसके बाद ऑफर ज्वाइनिंग आपको यहाँ पर मिल जाएगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बात करूँ तो वर्क एक्सपीरियंस बाईस, बारह से लेकर बाईस मंथ जो कि कंप्लीट होनी चाहिए। बी बीटेक की हो degree, B BTech regular full time only pass out हैं। आप किसी भी ब्रांचेज से, यानी ये जो branches civil, electrical, electronics, mechanical, metallurgy, production, information technology, C S and I T, safety and tool die के लिए, I T नहीं है, हाँ I T तो है, सेफ्टी एंड टूल डाई के लिए 2020 पासिंग ईयर 2020 ओनली, ध्यान रखना। मार्क्स 65% होनी चाहिए ए आई सी टी या फिर यू जी सी, और एज 21 साल से लेकर 27 साल वाले अप्लाई कर सकता है। नॉट एलिजिबल कौन कौन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, पार्ट टाइम जो करस्पॉन्डेंस वगैरह कर रहा है। अप्लाई कैसे करनी है, इसकी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की 2 जनवरी तक है, और यहाँ पे आपको अप्लाई करनी होगी। सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अप्लाई करने के लिए। होपफुली बीटेक वालों को समझ आ चुका होगा। अब मैं एमटेक पे प्रिपेयर करता हूँ, तो एमटेक की भी बाईस, बारह से लेकर बाईस मंथ तक है। इसमें आपको सैलरी 9 लाख से 10 लाख मिलेगी, सेम लोकेशन होने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस भी आपकी भी यहाँ पर सेम होने वाली है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हेमी एमटेक होनी चाहिए 2020 पास आउट, और सेम आपको मिलने वाली है जैसे कि जो भी ब्रांचेज मैंने बताए 65% मार्क्स, यानी कि आप बीटेक की सुन चुके हो। इसमें एज आपको इंक्रीज होगी 21 साल से लेकर 29 साल के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, और इसी के ज़रिए आपको अप्लाई करना है। इसकी भी जो डेट है 2 जनवरी 2022 तक रखी गई है। तो देखिए डेट कम है, सारे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं, चाहे आप आईटीआई हो, बीटेक, एमटेक हो, आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एलिजिबल हैं तो ज़रूर यहाँ पे पार्टिसिपेट करें। एक जॉब मिल रही है आपको कम से कम बी बीटेक वालों को। इस लिंक पे क्लिक करके आपको बेसिक डिटेल्स वगैरह फिल करनी होगी। ये बी बीटेक वालों एमटेक के लिए मैं बता रहा हूँ, उसके बाद आई टी आई मैं आपको बता चुका हूँ। तो इस पर आपको फॉर्म फिल करना होगा गाइस। तो ये रही एलिजिबिलिटी कंडीशन। वीडियोस कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, कुछ एक्स्ट्रा डाउट हो कमेंट कर सकते हैं, आपकी टोटली हेल्प की जाएगी। होपफुली वीडियो इस पर लगी, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।